दोस्तों हम डिसकस करने वाले हैं काफी बड़े प्लान की क्योंकि हमारे के एड यूजर हैं उनके कहने पर इस मॉडल को डिजाइन किया है और उनका यह मॉडल अगर हम बात करें एडिया की 60 क्रॉस 70 60 वाई 70 स्कॉार फिट में बना है बहुत बेतरीन सा प्लान आपको देख का देखने को मिलती है इसी मॉडल का हम डिसकस करेंगे फ्रेंट लुक की बहुत करें फिर móंद के बात करें वी पर बेखने की मिलता है इननी चीजों का डिसकस करेंगे बाच इंक करेंगे अब बने रहे हमारी वीडियो पर लगातार मैं हूं बंज ज्ढज आग लें और आ जोस्तों मैंने एक paid service start की है मैं लगाता आप लोगों को बताता रहता हूँ उस paid service में आप हमसे contact कर सकते हैं आप से मैं बात करूँगा आपकी requirement को समझ करके आपके according house plan करता हूँ वो हमारी paid service है जिसमें आपको 50% payment advance देना होता है 50 बाद में यह जो मौडलाज में discuss करता हूँ यह भी हमारे एक paid user ही है तो हमारा नमबर आपको discussion में मिल जाएगा वाट्सव नमबर है आप आपर contact कर सकते हैं किसी भी मकान को design करने के लिए बशरते आपक from मैं zoom करता हूँ यह दोस्तों प्लर देख रहे है इस्टाइलिस प्लर में बनाए है यह फ्रेंड का design है यह देखिए आपका वी शेप का और यह आपका यहां सागर हम देखें यह बारंदा टाप का आप देख पा रहे होंगे और यह आपकी railing है तो इसी को मैंने zoom किया था थोड़ा जिव में कर ले दो कि क्योंकि size काफी बड़ा है यह स्टेर्स हैं सामने road है जहां से आप उपर जाएंगे तो अगर हम इसके ground floor की बात करें तो यह इसको ground floor दोस्तों यह जो आप प्लर टाइप के देख रहे हैं आप थोड़ा ignore कर दे अभी हमारे designing का part है तो यह आ साइज का लगबग में यह साड़े तीन फिट वाई साड़े पांच फिट या तीन वाई पांच आप लगवा सकते हैं नॉर्मली होता है window और यह गेट है जो चार वाई साथ फिट का लगा है main door जैसे आप यहां से entry करते हैं पूरा closed गर है तो आप पूरे घर पर देखीए यहां पर आ जाता है मैं एक एक चीज अभी discuss करूँगा first of all आपको यहां पर इस साड़ अगर हम बात करें तो दो बैट डूम मिल जाते हैं दोनों बैट डूम में अलग अलग विंडो अलग आपका एक डूर दिया हुआ है और सबसे पहले आपको जब आप में डोस इंट् पाता है बता दूँगा 2D planning जो मैं करता हूं वो शारी चीज़ें वहाँ पर mention करके देता हूं तो यह तो आपका hall हो गया यह bedroom एक यह bedroom इनके size बगएर है मैंने सारे 2D में include कर रखें इनके लिए अलग-अलग window और door मैंने दिया है इस side की बात करें तो यहां भी आपको एक यह bedroom मिल जाता अब इसे एज़ गेश डूम इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बाद में डूर से अपर hall के बाद आप इंट्री करते हैं अपने आंगन में तो इसके लिए यह दूर है यह दो window दिया है जैसे आप आंगन में इंट्री करते हैं तो यह चारों तरफ दोस्तों यह द हो आप सकते हैं उपर से उपर से धूप बारंदा दिया इसकाद अगर हम इसे बात करें इससलिए यह बैड डूम इसके लिए आटाइज लेटर अरे बात यह दिये हुए इस रूम के लिए टाइज़ लेट वाद ही से नीचे मने रिस्टेर्ट दिया इसे के नीचे आपने इस टोर-ड्रूम भी एक बना सकते हैं अलागि मैं इस टूर रूम अलग से भी बनाया है इसका बाद ये दिखिए का एक एरिया दिया है आपका किचिन का आप यहाँ पर ये बना सकते हैं इसका बैड डूम है इस बैड डूम के लिए लेटन बात तो आप देखी मैंने टूरी में सारी चाज़े मेंशन कर रखी हैं और ये बीच में आपका आंगान और बारंदा चारो तरफ आपको देखने को मिल जाता है ये पिलर खड़े हुए है तो पूरा पिलर पे दोस्तों ये घर बना है पर फ्रेंड के लिवेशन की बात करें अब हम बात करते हैं इसके का लाश फ्रोर तो लाश फ्रोर पर ये है पूरा चारो तरफ चारफ प्रा का बाउंड़ी Foundy चलिए से myself अब प्रॉपर तरीक ये और फ्रियो अँद romance視 का बाउंड़ है तो यह पिलर है और यहां पर देखी बांडी मैंने रेलिंग यहां पर लोहे काप शील के जिसका भी पसंद करने वह लगवा सकते हैं तो प्रॉपर तरीके से प्लानिंग और यह पूरा आपका 3D बनकर रेडियो हो जाता है टूटी मैं अपने जो हमारे प्रॉपर होते हैं उनको प्रॉइड कर दें साइज वगरा डामेंशन वगरा सारा मेंशन होता है तो प्लान यह वीडियो कैसा लगा हम कमेंड करके बताएं शाष्य वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और दोस्तों अगर आप हमारे मॉडल से के लिए आप मैंने एक अपलीकेशन खिया है उस अपलीकेशन को आफ डाउनलोड कर सकते हैं प्ली स्टोर से इसमया को सर्च करना होगा है इस्माल हाउस प्लान मैं ने ओलेडी सर्च किया है तो मेरा अको application. दिकीए मैंने link फिला description दिया directly आप link के three download कर सकते हैं. यह हमार application दिखीए यह वाला logo है इसे आप इंस्टॉल करने मैं install कर चुका हूँ. description में link कर directly आप प्लेट्यूर पर पहुंच जाएंगे आप जैसे यह open करेंगे तो open करने के बाद आपका हिए चब चब बूरा ओपन हो जाता है, यह देखीगा, यह सारे option आपको दिए है, brick calculation घर में आपके कितनी detail लगेंगी, plaster में कितना material लगेगा, वो आप find out कर सकते हैं, आपके column में कितना material लगेगा, छथ slab में आपका कितना लगेगा, primer, putty क्या लगेगा, beam में क्या लगेगा, अलग आप find out करके, अलग अलग कर सकते हैं, जैसे मैं example के तोर पर आपको बताता हूँ, slab का, अगर आपको घर में slab बनवानी है, तो आप मल टोटल पहले, आप length find out कर लें, अपने slab की, कि suppose that एक हजार स्कार फिट एरिया है, लंबाई suppose आपकी जो length है, वो 50 feet है, और जो width है म calculate कर ले, गिट्टी, सीमेंट और मौरम का क्या ratio आप रखना चाहते हैं, एक बोरी अगर आप सीमेंट रखना चाहते हैं, तो दो बोरी, सीमेंट, मौरम, पांच बोरी, यह बगएरा, जबो भी आप जो देखते हैं, इसका diameter बार, तीन सूत का सरीया डालेंगे, लेंटर में या छिलाय में, या चार सूत का, वो डालें, इसका distance between बार, आप जो छट बनवार, उसमें, जो सरीया पड़ेगा, वो कितनी कितनी दूरी पर पड़ेगा, वो डालना, मैंने 6 इंज पर डाल दिया, कल्कुलेट पर क्लिक करेंगे, तो इस सारी चीजें कल्कुलेट करेंगे कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, ग्रिगेट कितना लगेगा, इस्टील कितना लगेगा, अगर आपको rate find out करना है, तो rate पर क्लिक करेंगे, आपके हाँ जो इटो का समय चल रहा होगा price वो आपको डालना है, क्योंकि अलग अलग जगह दोस्तों, इड वगेरा अलग अलग होती है, तो price अलग अलग होते हैं, तो मैं इसलिए यहाँ पर fix नहीं किया है, जो भी आपके हाँ चल रहा हो, सब price डालेंगे, तो grand total यहाँ पर estimate आपको दिखा देगा, तो यह application आप download करें, link description में है, यहाँ चाप पूरा घर का आपने estimate find out कर सकते हैं, तो यह जानका आप से मैं बात करके, आपकी requirement को समझ करके, आपके recording house plan करता हूँ, तो चलो इस वीडियो की break करते हैं, थैंक्स होची,